आज मैं एक toolkit लेके आया हूं जो कि डे टू डे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। ये है buildskill Pro की B G S B thirteen R E kit. नाम बड़ा है तो काम भी इसका बड़ा है। देखेंगे कितना दम है इस toolkit में और ये कितने काम की है। करेंगे इसकी Unboxing और एक पूरा रिव्यू। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। स्वागत है BR Tech Films में। तो सबसे पहले ये जो toolkit है कुछ इस तरह के बॉक्स में आपको मिलती है। इस बॉक्स को बस आपको इजीली ओपन करना है कुछ इस तरीके से और सारी चीज़ें यहाँ पे अरेंज्ड मिल जाएंगी। यानी कि आपके toolkit में जितना भी सामान है वो जल्दी से खोएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर स्लॉट्स दे रखे हैं हर प्रोडक्ट के लिए। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें इसके अंदर मिलती है। फिलहाल मैं इसके ऊपर जो है बहुत सारा प्लास्टिक रैप लगा हुआ है, इसको मैं हटा देता हूँ और फटाफट से आपको इसकी एक फर्स्ट लुक दे देता हूँ, फिर हम इसके सारे चीज़ों की बात करेंगे। जो नीचे वाला कंपार्टमेंट है इसमें आपको एक Hammer मिल जाती है, Plier मिल जाता है, Screwdriver वाला एक टूल मिल जाता है जो कि मल्टीपर्पज़ टूल है, उसके बारे में मैं आगे बात करूंगा, दिखाऊंगा, और एक drill machine मिलती है। ऊपर वाला जो कंपार्टमेंट है उसमें भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है, जैसे कि एक Wrench है, Measuring Tape है, Drill Bits हैं, कुछ Screwdriver के बिट्स हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ बारी बारी से। इन चीज़ों के अलावा आपको बॉक्स में एक वॉल प्लग का पैकेट मिलता है और ये वॉल प्लग्स ना बहुत ज़्यादा काम आते हैं। इसको फिलहाल में मैं साइड में रखता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल मिल रही है और यूज़र मैनुअल के पैकेट के अंदर हमें एक्स्ट्रा कार्बन भी देखने को मिल रहा है, जो कि आज तक मैंने जैसे पहले भी drill machine का वीडियो बनाया था, कभी drill machine के साथ में मैंने एक्स्ट्रा कार्बन नहीं देखा, तो ये बहुत यूजफुल चीज़ है। तो बॉक्स की toolkit की बात करते हैं। सबसे पहले आपको एक छोटा सा यहाँ पर Wrench मिल जाएगा। ये Wrench भी हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूजफुल हो जाता है। इस तरह की चीज़ें डेफिनेटली काम में आती हैं। सेकंड चीज़ है यहाँ पे Measuring Tape. ये Measuring Tape की क्वालिटी मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आई। तीन मीटर का Measuring Tape है, इसमें लॉक बटन है। एक तो ये बस दबा के रखना आपको, इस तरह से लॉक हो जाता है, जैसे ही छोड़ेंगे Measuring Tape अंदर चले जाएगा। और अगर आपको Measuring Tape को कंप्लीटली लॉक करके रखना है एक पॉइंट पे, तो आप इसे खींचिए और ऊपर का बटन यहाँ पे लॉक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये कंप्लीटली लॉक है इस समय। ये जब तक अंदर नहीं जाएगा तब तक ये ऊपर का बटन मैं स्लाइड नहीं करूँगा। Measuring Tape जो आमतौर पर बाजार में मिलते हैं तीस चालीस रुपये के, उससे काफ़ी बढ़िया क्वालिटी मुझे Measuring Tape की यहाँ पे लगी है। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करते हैं। इसके अंदर आपको एक छोटा सा बॉक्स मिल जाता है। इस बॉक्स के अंदर भी आपको कुछ स्क्रूज मिल जाते हैं और वॉल प्लग्स मिल जाते हैं। अभी जो छोटी छोटी चीज़ें ना काफ़ी अच्छी तरीके से इस बॉक्स में अरेंज है। जब वॉल में होल वगैरह करते हैं ना, इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और ये अरेंज हैं, खोएंगी नहीं, काम आएंगी। इसके अलावा हमें यहाँ पे तीन तीन Drill Bits मिलती हैं, दो पेयर हैं तीन तीन Drill Bits के और ये दोनों अलग बिट्स हैं। ये वाली जो बिट है जिसको मैंने अब ये उठाया है, ये वाली बिट जो है ना आपके मेटल में होल करने के काम आएगी। वैसे ये ड्रिल बिट नॉर्मल क्वालिटी की है, अगर आप बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल वर्क करते हो तो फिर आप Drill Bits अलग से बाय कर सकते हो। ये वाली ड्रिल बिट्स नॉर्मल वुडन में होल करने के काम आएगी या दीवार में भी आप इससे होल कर सकते हो।
जो अगला ये वाला बिट्स का सेट है ना, ये मेरा पर्सनल फेवरेट है। यहाँ पे आपको पाँच एम एम से लेके तेरह एम एम की बिट्स मिल जाती हैं और ये पर्सनली मुझे इसलिए ज़्यादा पसंद है, डे टू डे लाइफ में जब नट्स वगैरह कसने होते हैं स्पेशली बाइक या कार में, तभी भी ये यूजफुल हो सकता है। यहाँ पे कुछ Screwdriver की बिट्स मिल जाती हैं और इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है ऐसे तो। और इसके अलावा यहाँ पे एक एक्सटेंशन मिल रही है, इस एक्सटेंशन का यूज़ मैं आपको जस्ट अभी थोड़ी ही देर में बताने वाला हूँ। अब Screwdriver की बात करते हैं। Screwdriver के पीछे की ग्रिप जो है ना वो काफ़ी अच्छी लगी और मुझे उसकी पर्सनल क्वालिटी भी अच्छी लगी है। और इसके आगे कोई भी Screwdriver के बिट लगाएंगे ना तो उससे ये फ़ायदा है कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट इसमें लगी हुई है, जल्दी से निकलने नहीं वाली, तो हैवी वर्क के लिए भी आप इस Screwdriver का जो है यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं अब उस एक्सटेंशन की जो जस्ट मैंने आपको अभी दिखाई थी, वो एक्सटेंशन भी इसी Screwdriver में लगने वाली है। और उसके बाद में अगर आप नट बोल्ट्स को कसना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से इस एक्सटेंशन का आप यूज़ कर सकते हैं। अगेन मैं कह रहा हूँ मैग्नेटिक बॉन्डिंग काफ़ी स्ट्रांग है, तो आप इजीली इससे काम कर पाएंगे। यहाँ पे एक सेट ऑफ Plier मिलता है। ये Plier आपकी डे टू डे लाइफ में काम आ सकता है, वायर्स वगैरह स्ट्रिप करने के लिए या कहीं पे कोई नेल फंसा हुआ है उसको निकालना चाहते हैं तो ये Plier आपके काम आएगा। छोटा सा है, काफ़ी हैंडी सा टूल है। यहाँ पे एक Hammer भी मिलती है। ये Hammer काफ़ी अच्छी लगी मुझे, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगेन Hammer की ग्रिप भी अच्छी है, जैसे Screwdriver की ग्रिप थी। नेल भी इसी से आप निकाल सकते हैं और बड़े से बड़ा नेल जो है उसको ईजीली से आप जो है इस Hammer की मदद से ठोक पीट सकते हैं। ये वाली जो एक्सटेंशन है ये आपके drill machine में लगेगी। ये एक तरीके का drill machine का एक्स्ट्रा होल्डर बन जाता है। और यहाँ पे एक स्केल दे रखा है जो कि डेप्थ मेजरिंग के काम आता है। और ये वाला जो स्केल है ये इसी में फिट हो जाता है। ऊपर की तरफ में यहाँ पे होल दे रखा है और एक छोटा सा बटन है, उसको आप जैसी स्लाइड करेंगे तो आप इसको यहाँ पे लगा सकते हैं। फिलहाल मैं इसको भी साइड में रखता हूँ। मेन drill machine की बात करते हैं। तेरह एम एम की यहाँ पे drill machine मिल रही है और ये एक वायर्ड drill machine है। इसकी जो पावर है वो 500 वाट है, यानी कि 500 वाट की drill machine है। और इस drill machine में आपको रिवर्स का ऑप्शन भी मिल जाता है, Hammer मोड भी मिल जाता है। चलिए फिर इसी की बात करते हैं। मैं अपने चैनल पे पहले भी एक drill machine दिखा चुका हूँ, यूज़ करता हूँ उसको पर्सनली। इसे यूज़ करके कैसा लगा सब बताता हूँ अब आपको, क्योंकि ये एक मेन टूल है इस Toolkit का। और drill machine बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहती है मेरे जैसे इंसान के लिए, आपके लिए भी रह सकती है डे टू डे लाइफ में। ऊपर ये जो बटन है इससे आप drill machine को फॉरवर्ड या रिवर्स में यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आप Screwdriver के बिट्स भी लगा सकते हैं, इनके स्क्रू आपको खोलना हो या कसना हो। ये जो बटन है इसका रिस्पॉन्स अच्छा है और ये बटन यहाँ पे लॉक भी हो जाता है। तो कंटिन्यूअस ड्रिल के लिए आप इस बटन का यूज़ कर सकते हैं, राउंड वाले बटन का। इस तरीके से आप इसे लॉक कर सकते हैं और drill machine कंटिन्यूसली काम करेगी। ऊपर आपको वाटर लेवल इंडिकेटर मिल जाता है, साथ ही में आपको एक Hammer बटन मिल जाता है। जिन जगहों पे इजीली होल नहीं होता, कुछ दीवारें ऐसी सख्त होती हैं, तो वहाँ पे आप Hammer मोड यूज़ कर सकते हैं। मैंने यूज़ किया था, अभी जस्ट मैं आपको drill machine किस तरह से वर्क करती है, मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा वो सब बताऊंगा। यहाँ पे drill machine के बारे में कुछ लिखा है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। 500 वाट 13 एम एम की यहाँ पे आप जो है बिट्स को लगा सकते हैं।
और यहाँ पे आगे की तरफ में ये जो है चाबी से ही काम करने वाली है। तो यहाँ पे आपको कोई भी Drill bit लगानी है तो ये जो चाबी साथ में मिली है इसका आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इस drill machine को कुछ दिन पहले यूज़ किया था। ये प्रोडक्ट तो मेरे पास काफ़ी दिन से पड़ा हुआ है, वीडियो अब आ रहा है आपके लिए। तो इसमें मैंने Drill bit को लगा दिया है और मैंने कैसे लगाया वो भी दिखा देता हूँ। उससे पहले यहाँ पे ये जो होल्डर है इसको इस तरीके से लगा के यहाँ पे हम लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये है कि एक तरीके से एक एक्स्ट्रा होल्डर मिल जाता है और इससे ये फ़ायदा कि जैसे कि हम Hammer मोड वगैरह यूज़ करते हैं, कई बार ज़्यादा होल्स करने हमारे हाथ भी नहीं थकते इससे और हमको एक बढ़िया ग्रिप मिल जाती है। तो ग्रिप के मामले में मुझे अच्छी लगी क्योंकि मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ। अभी मैं आपको वो क्लिप दिखाऊंगा कि किस तरह से इस drill machine ने परफॉर्म किया था। तो चलिए इसमें Drill bit लगाते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पर मैंने Drill bit को लगाया, पहले इसको मैंने लॉक कर दिया। लॉक करने के बाद मैं इसकी चाबी लेता हूं और चाबी से मैं इसको जो है कस देता हूं अच्छे से। अब मैं आपको इसके कुछ रिजल्ट्स दिखाता हूं, आप उन रिजल्ट्स को देख लीजिए। उसके बाद में हम कुछ बात करेंगे कि मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ में कैसा लगा। मैंने यहाँ पे ईंट पे ही जो है एक होल किया था। पहले मैंने नॉर्मल मोड में होल किया था। एक बार आप इसकी साउंड भी सुन लीजिए, फिर मैं आगे बात करता हूँ। मैंने जैसे कहा था ये जो Drill bit साथ में मिली है ना, मुझे हर चीज़ की क्वालिटी अच्छी लगी। Drill Bits आप डेफिनेटली चेंज करिए अगर आप कोई हैवी वर्क करना चाहते हैं, लेकिन नॉर्मल इस तरह से ईंटा में अगर आपको छेद करना है, यानी कि ईंट में छेद करना है, वो ईजिली ये कर देता है। अगर आप इसका Hammer मोड इस्तेमाल करेंगे, जैसा कि मैं अब आपको दूसरी क्लिप दिखाने वाला हूँ, तो Hammer मोड से कितनी फास्ट ये जो है ड्रिल करता है वो देखिए। वैसे तो ईंट के ऊपर नॉर्मल मोड में भी मैंने Drill bit change नहीं की, जो इसके साथ में मिली है उसी से छेद किया था। अब मैंने Hammer मोड पर डाला है और अब इसकी स्पीड देखिए। अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ इस drill machine के साथ में। अगर आपको दीवार वगैरह पे होल करना है ईजिली कर सकते हो। लॉक बटन इसमें दे रखा है, कंटिन्यूस ड्रिल करना चाहते हो वो भी हो जाएगा। तो दीवार वगैरह में इसमें होल करना है तो बहुत ईजिली होगा, जैसे कि मैंने ईंट पे अभी होल किया। Hammer मोड से तो बहुत ही फास्टली ये जो है यहाँ पे ड्रिल हो गया। मेटल पे मैंने इसको ड्रिल करके देखा नहीं, तो इसलिए अभी मैं उस बारे में कह नहीं सकता क्योंकि ऐसा कोई मेटल मेरे पास अवेलेबल नहीं था। पर क्योंकि मैंने पास में drill machine को यूज़ कर रखा है तो मेरा एक्सपीरियंस है drill machine के साथ में, थोड़ी बहुत नॉलेज भी है drill machine की। बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल लेवल पे तो मैं drill मशीन्स को कभी यूज़ नहीं किया है, लेकिन डे टू डे लाइफ में ये drill machine डेफिनेटली आपके लिए अच्छी रहेगी। तो अगर आप डे टू डे लाइफ के लिए, पर्सनल यूज़ के लिए एक पूरा कंप्लीट Toolkit का सेट लेना चाहते हैं, यहाँ पे आपको Hammer भी मिल जाता है। देखिए बहुत सारे नट बोल्ट्स को भी अगर आप ओपन करना चाहते हैं, और उसके अलावा आपको Wrench भी मिल जाता है, Measuring Tape भी मिल जाता है। तो ये कंप्लीट Toolkit है, आपके पर्सनल यूज़ में आपके डेफिनेटली काम आ सकती है।
अब प्राइस की बात करते हैं। प्राइस जो फिलहाल में चल रहा है वो सत्ताईस सौ रुपये के आसपास है। कम ज़्यादा होता है इलेक्ट्रॉनिक्स का प्राइस, तो वो मेरे कंट्रोल में तो नहीं है। सत्ताईस सौ रुपये में देखिए ड्रिल मशीन्स आती हैं प्रोफेशनल लेवल की, लेकिन यहाँ पे आपको एक कंप्लीट toolkit मिल रही है। अगर आप बिल्कुल प्रोफेशनल लेवल का काम करते हैं तब तो आपको फिर महंगे प्रोडक्ट्स लेने ही पड़ेंगे, डेफिनेटली सी बात है। लेकिन अगर आप डे टू डे लाइफ के लिए अपने इस तरह की toolkit लेने का सोच रहे हो, पर्सनल यूज़ के लिए ये काफ़ी अच्छी है। सत्ताईस सौ रुपये के हिसाब से मेरे को इसमें कोई शिकायत तो नहीं नजर आई। डे टू डे लाइफ में डेफिनेटली ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, खरीदना चाहते हो तो। साथ ही में अगर आप अगला वीडियो देखना चाहते हो कोई और कमाल के गैजेट, मैं ज़रूर दिखाऊंगा आपको, तो चैनल को subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कीजिए। और हाँ, जाने से पहले Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मुझे ज़रूर फॉलो कीजिएगा अगर मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हैं। अगले वीडियो में मिलता हूँ।